Pakistan में कल 14वें राष्ट्रपति के लिए asif ali zardari ने शपथ लिया। वो Pakistan के पहले ऐसे राष्ट्रपति थे जिन्होंने अपना कार्यकाल पूरा किया हो। asif ali zardari का राजनीतिक सफर उतार चढ़ाव और बहुत ही विवादों भरा रहा है। आसिफ जरदारी ने शुरुआती शिक्षा सेंट पैट्रिक स्कूल से हुई है। इसके बाद वो सिंध के पिटारो स्थित कैंटन कॉलेज में अपनी पढ़ाई पूरी करने के लिए गए। उनकी जीवनी के अनुसार उन्होंने लंदन से बिजनेस में ग्रेजुएशन किया है। asif ali zardari के पिता हाकिम अली जरदारी के पास जमींदारी थी। इसके अलावा वे कराची में सिनेमा घरों और कंस्ट्रक्शन के काम से भी जुड़े हुए थे। किसी ज़माने में वो शेख मुजीब की अवामी नेशनल पार्टी का हिस्सा भी रहे हैं। Pakistan चुनाव आयोग के रिकॉर्ड के अनुसार हाकिम जरदारी सन 1985 में जनरल जियाउल हक के दौर में नवाब शाह से राष्ट्रीय असेंबली का चुनाव लड़ रहे हैं। नवाब शाह से राष्ट्रीय असेंबली का चुनाव लड़े, लेकिन हार गए। अपने पिता से पहले asif ali zardari नवाब शाह की जिला काउंसिल के चुनाव भी लड़ चुके थे, लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। सन 1983 का दौर था जब सिंध में लोकतंत्र बहाल करने के लिए आंदोलन हो रहा था। इस साल नवाब शाह के शहर सकरंड के पास पिन्हाल चंडियो गांव में सेना की फायरिंग में पीपल्स पार्टी के 16 कार्यकर्ता मारे गए और लगभग 50 घायल हो गए थे। देश विदेश के मीडिया में आसिफ जरदारी को घात नेता बताया जाता था। 1987 के पहले asif ali zardari की कोई पहचान Pakistan में नहीं थी। जब उनकी शादी Pakistan के पूर्व पीएम जुल्फिकार अली भुट्टो की बेटी बेनजीर भुट्टो के साथ हुई, तब उनके नाम को कोई पहचान मिली। बेनजीर भुट्टो ने 1988 से 1990 तक प्रधानमंत्री के रूप में पदभार संभाला। फिर 1993 से 1996 तक देश के प्रधानमंत्री बने रहे। मुस्लिम देश में लोकतांत्रिक सरकार का नेतृत्व करने वाली वो पहली महिला थी। इस बीच जबरन वसूली और अपहरण के आरोप में जरदारी को 3 साल की जेल हुई, लेकिन सलाखों के पीछे से नेशनल असेंबली के लिए वो चुने गए। भुट्टो के दूसरे कार्यकाल में उन्होंने निवेश मंत्री के रूप में कार्य किया। 1996 में भुट्टो की सरकार गिरने के बाद जरदारी आधे घंटे के भीतर सलाखों के पीछे वापस आ गए।
Pakistan की राजनीति में उन्हें मिस्टर 10% के नाम से भी जाना जाता है। उनके ऊपर आरोप थे कि वो अक्सर सरकारी ठेकों में से 10% की मांग करते थे। जरदारी अपने जीवन के 12 साल जेल में गुजार चुके हैं। एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया कि वो अपने बच्चों को अपने सामने बड़ा होता देखना चाहते थे, लेकिन जेल में जाने के बाद उनकी जिंदगी एकदम से बदल गई। उनकी अनुपस्थिति में बेनजीर ने बच्चों की देखरेख अच्छी की और वो कब इतने बड़े हो गए पता ही नहीं चला। 2007 में उनकी पत्नी Pakistan की पीएम बेनजीर भुट्टो की एक रैली में हत्या कर दी गई, जिसके बाद देश में आम चुनाव हुए और बेनजीर की सहानुभूति में Pakistan पीपल्स पार्टी को बड़ा जन समर्थन मिला और asif ali zardari अगली बार Pakistan के 11वें राष्ट्रपति बने। ये Pakistan में पहली बार हुआ जब Pakistan की दो धुर राजनीतिक विरोधी दल Pakistan पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज एक साथ आए हैं। अब देखना यह है कि asif ali zardari राष्ट्रपति रहते हुए Pakistan की राज्य सरकार, Pakistan की केंद्र सरकार और सेना के बीच कैसे समन्वय बैठाते हैं, क्योंकि Pakistan मौजूद हालत में आर्थिक और सुरक्षा की बदहाली से गुजर रहा है। वहीं विपक्ष सरकार पर घोटाले और आम चुनावों में धांधली के आरोप भी लगे हैं।